अगला, जैसे आज ही मैंने बताया था, अभी राज्यसभा के अंदर में Private member Bill के ऊपर डिस्कशन हुआ था, है ना। मैंने बताया था अमर पटनायक साहब जो थे वो चाहते हैं कि हमारे संविधान के प्रियम्बल के अंदर में कुछ चीज़ें ऐड की जाएं, ठीक है, कुछ चीज़ों को बदला जाए किस कुछ नामों से, है ना। तो क्या क्या था मैंने वो भी बताया था, ठीक है। तो उसी से चलते हम Private member Bill को मैं यहाँ देखना चाहता हूँ, ठीक है, कि Private member Bill मैं आपको बताना चाहता हूँ कि what exactly the private member bill is, क्या होता है Private member Bill. तो कई सारे Private member Bill लोकसभा के अंदर इंट्रोड्यूस किए गए। अभी फ्राइडे को, कल शुक्रवार था, बहुत सारे Private member Bill जो है यहाँ पे इंट्रोड्यूस किए गए, आपको मैं बता देता हूँ। लेकिन देखो Private member Bill का इतिहास कुछ बहुत अच्छा नहीं है। जैसे मैंने आपको बताया था कि 1975 के बाद में बहुत, मतलब हार्डली कोई जो बिल है Private member Bill जिनको अनुमति मिली है। सबसे बड़ी बात यहाँ पर क्या है दोस्तों, मैं बताऊंगा कि Private member Bill होता क्या है। Private member Bill क्या होता है दोस्तों, ऐसा कोई भी बिल, ऐसा नहीं है कि प्राइवेट है इसका मतलब कोई प्राइवेट कंपनी ने लगाया लेके आया है या हम लेके आए, नहीं। मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, संसद का कोई भी सदस्य, चाहे वो राज्यसभा से हो चाहे वो लोकसभा से हो, ठीक है, संसद का कोई भी सदस्य अगर कोई बिल इंट्रोड्यूस करता है और अगर वो एमपी नहीं है, कोई भी सदस्य पर एमपी, सॉरी, कोई भी एमपी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट संसद का सदस्य है जो मिनिस्टर नहीं है, मंत्री नहीं है, और अगर वो कोई बिल इंट्रोड्यूस करता है तो उसको हम क्या बोलते हैं दोस्तों, Private member Bill उसको हम कहते हैं, ठीक है। Private member Bill का इतिहास मैंने बताया बहुत अच्छा नहीं है, ठीक है। Private member Bill को इंट्रोड्यूस करने के लिए कुछ कंडीशंस होती हैं। कंडीशंस क्या होती हैं कि इसको सिर्फ और सिर्फ आप फ्राइडे को रख सकते हो, इसके लिए एक महीने का नोटिस आपको पहले देना पड़ता है इस बिल को रखने के लिए, ठीक है। ये किसी भी पार्टी से हो सकता है, रूलिंग पार्टी हो या नॉन रूलिंग पार्टी हो, अपोजिशन हो, कहीं से भी हो सकता है दोस्तों। कोई भी इंडिविजुअल एमपी, कोई भी एमपी जो मिनिस्टर ना हो, अगर वो बिल प्रेजेंट करता है तो उसको Private member Bill कहते हैं। But as I told you, private member bill बहुत ज्यादा सक्सेसफुल नहीं रहे हैं अब तक। कोई भी Private member Bill अभी तक इतिहास के अंदर में पास नहीं हो पाया है पार्लियामेंट में 1970 के बाद में। मैं नहीं कह रहा, ये जो पीआरएस है लेजिस्लेटिव रिसर्च, वो ये बता रही है। अभी तक पार्लियामेंट के अंदर में दोस्तों 14 Private member Bill हैं वो पास किए हुए हैं, और इनमें 14 में से 6 तो अकेले 1956 में, मतलब इनिशियल टाइम था तब Private member Bill पास हो जाते थे। अच्छा, Private member Bill की जरूरत क्यों पड़ती है? देखो यार, जरूरी नहीं है कि जो मिनिस्टर हो, जो मंत्री हो, उसी को पता है क्या कानून बनाना है। भाई एमपी को भी हो सकता है कि कोई बहुत अच्छा मुद्दा हो, कोई बहुत विशेष मुद्दा हो जिस पे कानून बनाया जा सकता है, तो उसको सरकार की नॉलेज में लाने के लिए, संसद की नॉलेज में लाने के लिए और उस पर कानून बनाया जा सक-, जा सके, इसके लिए Private member Bill इंट्रोड्यूस। तो Private member Bill कोई गलत बात नहीं है, कभी आप सोचो कि बहुत गलत है। 16वीं लोकसभा के अंदर जैसा मैंने आपको बताया था दोस्तों, सबसे ज्यादा हाईएस्ट, ठीक है, 16वीं लोकसभा मतलब जो पिछली लोकसभा थी, सबसे ज्यादा Private member Bill जो है वो पिछली लोकसभा में जो है वो रखे गए हैं। उस प्र-, पिछली लोकसभा में कुल मिला के 142 जो है मेंबर ने Private member Bill इंट्रोड्यूस किए थे।
चौंतीस मेंबर हैज इंट्रोड्यूस दस और टेन और मोर बिल, मतलब चौंतीस मेंबर ऐसे थे जिसने दस या दस से ज्यादा Private member Bill इंट्रोड्यूस किए थे। तो this is the data about the Private member Bill, ठीक है। सो ये Private member Bill भी हमने डिस्कस कर लिया, इंपॉर्टेंट होता है दोस्तों, तो हमने देख लिया है। एंड साथ ही साथ में दोस्तों देखो, मेरे साथ जुड़ के आप प्लस कोर्स भी कर सकते हो। प्लस कोर्स करने के लिए दोस्तों मैं आपको बताता हूँ, ये जीएस का प्लस कोर्स है, तो यहाँ पर आप प्लस और आइकॉनिक दो प्रकार के सब्सक्रिप्शन जो है आप यहाँ पे ले सकते हो दोस्तों, प्यारे बच्चों। ये आपके सब्सक्रिप्शन का प्राइस है छह महीने, एक साल, दो साल, तीन साल, ठीक है। ये इधर है आइकॉनिक का सब्सक्रिप्शन है, एक साल, दो साल और तीन साल का ले सकते हो। कोड आपका क्या रहेगा, सुमित टेन। तो ये मेरा टेलीग्राम चैनल है, पीडीएफ यहाँ दे दूंगा मैं, साथ साथ ये अपना कोड है, ठीक है, इसको यूज करना है to get the ten percent off Unacademy. I hope you like the session, you enjoy the session. So guys please like the video, share it and subscribe the channel. Thank you very much, take care, bye bye, जय हिंद, लव यू गाइस।